ये तो आपको पता ही है कि आज के टाइम में जो IELTS के एग्जाम है वो रिपीट हो रहे हैं। इसकी वजह से जो पास्ट एग्जाम की रीडिंग के पैसेज हैं, एक तो वो आपको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करने चाहिए और साथ ही साथ जो टास्क वन है और टास्क टू जो कि पहले एग्जाम में आ चुके हैं वो भी आपको अच्छे तरीके से चेक कर लेने चाहिए। अब बच्चे पूछते हैं कि सर पास्ट एग्जाम का रीडिंग और राइटिंग का मटेरियल कैसे मिलेगा, तो यूट्यूब पर कई ऐसे चैनल हैं जो कि आपको ये मटेरियल पाँच सौ रुपये में, हज़ार में, दो हज़ार रुपये में देते हैं, आप उनसे जाकर बाय कर सकते हो। बट जहां पर अगर आपको ये मटेरियल फ्री में चाहिए, अगर आप अफोर्ड नहीं कर पाते तो IELTS Plaza आपके लिए ही बनाए। बट हमारी एक शर्त होती है कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो ये सब कुछ जो मटेरियल है आपको फ्री में मिल जाएगा। अगर आपको अभी तक ये मटेरियल नहीं मिला तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक डाल दिया है और कमेंट सेक्शन में भी वीडियो आपको मिल जाएंगी, Listening का मटेरियल, रीडिंग का मटेरियल, राइटिंग का मटेरियल। तो जाकर आप उन वीडियो को देखो, आपको कंप्लीट प्रोसेस पता चल जाएगा कि आपने मटेरियल कैसे लेना है। और एक इंपॉर्टेंट बात, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगर आपने आज इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आज आप ऐसे ही मटेरियल ले जाओगे तो इसमें जो लॉस है वो आपका है, क्योंकि जो आगे वाला मटेरियल है वो इससे भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो वीडियो शायद आप तक ना पहुंचे। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो वो वीडियो आप तक जरूर पहुंचेगी और आप वो मटेरियल भी फ्री में ले सकते हो। तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें। Hello everyone, thanks for watching your favourite YouTube channel IELTS Plaza. Welcome back in another video. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं October Ielts exams के बारे में। October मंथ में आपके फाइव एग्जाम है, एकेडमिक के लिए बात करने वाले हैं। 8 October को, 13 October को, 15 October, ट्वेंटी सेकेंड और जो लास्ट वाला एग्जाम है वो है ट्वेंटी नाइन्थ October को। अब देखें कि इनमें से कौन सा एग्जाम बेस्ट रह सकता है। हम बात करेंगे मॉड्यूल वाइज, पहले Listening की, उसके बाद राइटिंग की, उसके बाद बात करेंगे रीडिंग की। ठीक है, तो वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं, आपका कोई ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। Listening का जो मॉड्यूल है, बहुत ही ज़्यादा कम बच्चे होते हैं जिनको Listening में प्रॉब्लम आती है और Listening आज के टाइम में ईजी ही आ रही है, आपको कोई डरने की बात नहीं है। हर एक एग्जाम में जो Listening का लेवल ठीक सेम नहीं रहता है और हो सकता है कि एक दो एग्जाम में आपकी जो Listening की स्पीड है वो थोड़ी सी फास्ट हो सकती है एक दो पार्ट में। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, अब से जितने भी दिन आपके एग्जाम में बचे हैं तो एटलीस्ट 1.25 की स्पीड पर Listening की प्रैक्टिस करो। अगर आप एक्चुअल एग्जाम की Listening की प्रैक्टिस करना चाहते हो जो कि पास्ट एग्जाम में आई हुई है, तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने तीन लिंक डाल दिया Listening के, उनकी जाकर प्रैक्टिस कर लो, आपको जो अपना लेवल है वो पता चल जाएगा और स्पीड 1.25 रखना। उसके बाद अगर हम बात करें राइटिंग के मॉड्यूल के बारे में, राइटिंग का जो मॉड्यूल आज के टाइम में रिपीट हो रहा है, बल्कि ए-, अगर एक मंथ में फाइव एग्जाम है तो मानकर चलो तीन, कम से कम तीन या ज़्यादा से ज़्यादा चार एग्जाम है तो राइटिंग रिपीट हो ही रही है। तो अगर आप टास्क वन, टास्क टू जो पास्ट एग्जाम में आए हुए हैं उनको एक बार अच्छे तरीके से देख लो तो आपका काफ़ी बेनिफिट हो सकता है। बट मैं फिर कह रहा हूँ कि आपने उसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना, बट चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि उसमें से आ सकता है। अगर आपको वो पीडीएफ नहीं मिले तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मैंने वो भी लिंक डाल दिया है राइटिंग के मटेरियल का, वो भी जाकर चेक कर लो।
अब बात कर लेते हैं रीडिंग के मॉड्यूल के बारे में। रीडिंग का मॉड्यूल एक ऐसा मॉड्यूल है जिसको देखकर बच्चे एग्जाम फिल करते हैं। अगर कोई यूट्यूबर कह देता है कि इस दिन रीडिंग ईजी आएगी, बच्चे एग्जाम फिल कर देते हैं। अगर कोई कहता है कि रीडिंग इस दिन डिफिकल्ट आएगी, टफ आएगी, बच्चे एग्जाम फिल नहीं करते। मतलब कि रीडिंग के मॉड्यूल पर ही IELTS के एग्जाम की डिफिकल्टी डिपेंड करती है। रीडिंग का मॉड्यूल अक्टूबर मंथ में कैसा रह सकता है, तो आपको हम बता देना चाहते हैं कि रीडिंग का मॉड्यूल जो आईडीपी की तरफ से थोड़ा सा अप कर दिया गया है। सितंबर मंथ में हमने देखा ही है कि जो रीडिंग एक ही एग्जाम में नॉर्मल देखने को मिली, बाकी के एग्जाम में जो रीडिंग का लेवल वो थोड़ा सा अप था। इसका सोल्यूशन हमारे पास है, वो वीडियो के लास्ट में आपको पता चल जाएगा कि आपने कैसे इसका सोल्यूशन बल्कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है कि रीडिंग जो टफ आ रही है। बट आप किसी को भी सुनकर, किसी को भी देखकर ऐसे एग्जाम फिल ना किया करो कि इस दिन एग्जाम इजी आएगा, क्योंकि अब ऐसा होने नहीं वाला, क्योंकि उनको भी नहीं पता कि कौन सा एग्जाम ईजी आने वाला है। जिसको आप मानते हो, चाहे वो वाहिगुरु हो, चाहे वो अल्लाह हो, चाहे वो आपका राम हो, उनको माइंड में रखकर अपनी एग्जाम डेट फिल कर दिया करो, ठीक है। कोई प्रेडिक्शन को मानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्रेडिक्शन सब रॉन्ग होती है, उनको खुद को नहीं पता होता कि एग्जाम कौन सा ईजी आने वाला है। रीडिंग का लेवल अक्टूबर मंथ में भी आपको थोड़ा सा अप ही देखने को मिलेगा। एक एग्जाम में रीडिंग नॉर्मल आ सकती है, बट वो प्रेडिक्ट करना बिल्कुल भी ईजी नहीं है कि कौन से एग्जाम में वो रीडिंग ईजी आएगी, क्योंकि ऐसा भी हो जाता है कि एक एग्जाम में जो दो स्लॉट होते हैं, एक स्लॉट में रीडिंग थोड़ी सी ईजी आ जाती है, दूसरे स्लॉट में डिफिकल्ट आ जाती है थोड़ी सी। मतलब कि प्रेडिक्शन बिल्कुल भी सही नहीं होती। तो आपने प्रेडिक्शन पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करना, यकीन करना है जिसने आपको जन्म दिया है, उस भगवान पर आपने यकीन करना है, उसी को माइंड में रखकर अपना एग्जाम फिल कर देना। अब इसके सोल्यूशन पर बात कर लेते हैं, क्योंकि रीडिंग भी रिपीट हो रही है, ज़्यादा से ज़्यादा दो पैसेज कई बार रिपीट हो जाते हैं। अगर आप रिपीटेड पैसेज की प्रैक्टिस कर लो तो उसके दो बेनिफिट हैं कि एक तो अगर वो एग्जाम में आ गई तो सोने पर सुहागे वाली बात हो जाएगी, ठीक है। अगर वो एग्जाम में नहीं भी आई तो भी आपको उसका बेनिफिट है, क्योंकि आप सेम लेवल की रीडिंग की प्रैक्टिस कर रहे हो और वही लेवल की रीडिंग आपने जाकर करनी है एग्जाम में, तो आपका 100% जो बेनिफिट होगा ही होगा। आप इजीली जो टफ वाली रीडिंग भी होगी, चाहे जितनी भी टफ आ जाए, आप उसको ईजिली कर पाओगे। अगर आपको रीडिंग का मटेरियल जो पास्ट एग्जाम का नहीं मिला तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने वो लिंक भी डाल दिया है, जाकर वो भी देख लो। ये जो सारा मटेरियल है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप मुझे लगता है कि आपके जो सारे डाउट है अक्टूबर मंथ को लेकर क्लियर हो चुके होंगे। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर देना subscribe. Thank you so much.